गिर गया। पाकिस्तानी डिप्लोमेट ने कुवैती डिप्लोमेट का बटुआ चुपके से, वो तो सीसीटीवी में, खुद की सीसीटीवी में पकड़ के आ गया। ये ऐसे हैं, मैं बता रहा हूं आपको, आप लोग सीरियस। अब पाकिस्तानी सोशल मीडिया पे ये बोल रहे हैं कि यार हमारा प्रधानमंत्री पीछे और मोदी को आगे खड़ा क्यों?
फोटोग्राफ आई ना तो वो पाकिस्तानियों के लिए एक धचका था। उन्होंने सोचा मोदी जी होंगे कहीं कोने खचके में और हमारे कक्कड़ साहब तो इस, इस्लाम की एटॉमिक पावर, इस्लाम का किला।
छा गया है। पहले तो मैंने आपको बताया था कि मोदी आ रहा है, लेकिन मोदी छा भी गया है। सीओपी 28 में सेंटर स्टेज पर जो लीडर नजर आया है वो नरेंद्र मोदी था।
बटुआ?
ने भी कश्मीर को इंडिया का पार्ट मान लिया है, क्या हो गया अभी आप?
वो मनवाया है ना मोदी ने, मोदी ने मनवाया है।
हाँ जी, मोदी ने मन, वो पावरफुल है ना सर,
भाईजान पावरफुल इसीलिए है ना कि पैसा है उनके पास।
पैसा उनके पास।
दूसरी बात है हमारे हुक्मरानों को चाहिए, यही तो कह रहा हूँ, स्टैंड लेना इस्लाम पे।
सर हमारे कैसे बात करेंगे, कैसे स्टैंड लेंगे?
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हाल ही में यूएई में एक समिट हुई जहां पर काफ़ी ज़्यादा देश आए हुए थे और वहां पर काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं भी हुई। लेकिन दोस्तों इसी बीच पाकिस्तान जो कि अपने हरकतों से बाज नहीं आता है, वही कुछ ऐसे हरकतें पाकिस्तान के वहाँ के अधिकारियों ने कर दी। दोस्तों वहाँ पर पाकिस्तानी प्रधानमंत्री के साथ एक अधिकारी भी आया था जिसने वहाँ पर जो है वो बटुआ उठाया जो नीचे गिरा हुआ था, लोगों के जाने के बाद उसे अपने जेब में डाल रही है, जो कि कैमरे में पूरी तरह से कैद हो गया और उनकी जो है पूरी दुनिया में इससे काफ़ी ज़्यादा फजीहत हो रही है। कहा जा रहा है कि ये देखो भिखारी किसी का बटुआ नीचे गिरा हुआ है उसे भी नहीं छोड़ते हैं। और दोस्तों ये देख के पूरी दुनिया काफ़ी ज़्यादा शौक है कि पाकिस्तान के अधिकारी क्या कर रहे हैं। दोस्तों आज की हमारी पूरी वीडियो भी इसी टॉपिक पे होने वाली है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो दोस्तों बिना किसी देर के वीडियो को तो start let's start the video.
अब पता लग रहा है कि टोटल क्लाइमेट फंड है ढाई सौ अरब का होने वाला है, ढाई सौ अरब का। यही सूंघते सूंघते पूंछ हिलाते हिलाते काकड़ पहुंच गया दुबई कि यार कुछ तो मिलेगा यार, खाली हाथ नहीं जाऊंगा, तेरे दर से खाली हाथ ना जाऊंगा शेख, इधर तो देख। ये कॉमेडी चल रही है वहां पे। ये पूरी कोशिश में है काकड़, पूरी कोशिश में कि यार कुछ तो लग जाए, कुछ तो लग जाए मेरे हाथ, और कुछ ना लगे तो किसी शेख का गिरा हुआ बटुआ मेरे हाथ लग जाए। ये बटुआ गिर गया, पाकिस्तानी डिप्लोमेट ने कुवैती डिप्लोमेट का बटुआ चुपके से, वो तो सीसीटीवी में, खुद की सीसीटीवी में पकड़ के आ गया। ये ऐसे हैं, मैं बता रहा हूं आपको, आप लोग सीरियसली ले लेते हैं इनको, मैं बता रहा हूं ये लोग ऐसे ही हैं, बटुआ चोर। इनके बड़े बड़े मंत्री, ये छोटा किसी की चेन छीन ली, किसी के मोबाइल छीन लिया, यही इनका काम है, ठीक है। तो दोस्तों ये थी ये देखिए मोदी जी खड़े आगे, तीसरी लाइन में कोने पीछे, कोने में वो भी खड़ा काकड़, पाकिस्तान का प्रधानमंत्री। अब पाकिस्तानी सोशल मीडिया पे ये बोल रहे हैं कि यार हमारा प्रधानमंत्री पीछे और मोदी को आगे खड़ा क्यों करा, ये तो हिंदुओं की साजिश है, ये तो यहूदियों की साजिश नहीं, मांगने वाले पीछे ही खड़े रहते हैं।
कब देखा है तुमने कि मांगने वाले सबसे आगे वाली रो में खड़े हैं? और तुम गए क्यों थे? क्यों गए था पाकिस्तान वहां पे? पाकिस्तान का क्लाइमेट चेंज से क्या लेना देना है? दोस्तों, जो इनको पैसे मिले थे ना, जब इनके ऊपर बिल्कुल जिसको कहते हैं बाढ़ आ गई थी, इनका एक तिहाई मुल्क पानी के नीचे था या दो तिहाई, I don't know what, जब इनका मुल्क पानी के नीचे था तो जिन जिन देशों ने इनको पैसा दिया था उसके लिए, राहत कार्य के लिए, उन्होंने गरीबों को नहीं दिया पैसा, खुद।
वो एक कौम है, अपने काम मुल्क के लिए बहुत कुछ करने वाले लोग हैं।
अच्छा
माजरत के साथ हम कोई इतनी अच्छी कौम नहीं है, हम अपने मुल्क के साथ संसियर नहीं है, वो लोग अपने मुल्क के साथ संसियर हैं। मैं एक छोटी सी बात आपको बताता हूँ, इस दफ़ा वर्ल्ड कप वहाँ पे हुआ, आज से 25 साल पहले इंडिया का जो मैंने सिनेरियो देखा था, अब देखा है यार वो तो बहुत आगे चले गए हैं, हम तो बहुत पीछे हैं।
जी हाँ जी जी
बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा।
दुख होता है,
दुख रोने को दिल करता है। अल्लाह ताला ने पाँच चार मौसम दिए हैं, हर चीज़ इस मुल्क में दी है, लेकिन हम लोग अपने मुल्क के साथ संसीयर नहीं है। ये तो शर्म से डूब के मरने वाली बात है भाई। मुल्क है तो हम हैं, अगर मुल्क नहीं है तो आपका मेरा क्या काम है, कुछ भी नहीं है।
हाँ सही बात, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बात।
तो ये चीज़ है यार, अगर आपको बुरी लगी हो तो सॉरी।
नहीं नहीं नहीं, मुझे, मैं फैक्चुअल आदमी हूँ, फैक्ट्स फैक्ट्स पे बात करना बहुत अच्छा लगता है और फैक्ट्स की ज़रूरत है इस टाइम मुल्क को। मुल्क की हकीकत बताना इस लोगों को ज़रूरत है कि जो अभी भी अंधेरे में बैठे हैं कि भाई पचहत्तर साल से इस मुल्क को खा रहे हैं तो चल रहा है, पचहत्तर सालों के अंदर हमने इतना बड़ा, हमने हमारे साथ सानिया हुआ इकहत्तर में हमारा बांग्लादेश अलग हुआ, वो हमें नज़र नहीं आता।
कहाँ चला गया बांग्लादेश, देखा है आपने उसको?
हाँ जी, अलग हो गया। हाँ जी, हाँ जी, मईशत जी
बांग्लादेश को देखा आपने कहाँ चला गया? हम कहाँ हैं? हम तो ख्वाबों में रहने वाले लोग हैं यार।
हाँ
तो बस दुआ है अल्लाह से, इससे ज़्यादा क्या कह सकते हैं।
सर, यहाँ पर दुनिया के अंदर अभी चाइना है या इंडिया है, दो बातें होती हैं कि सुपर पावर कौन बनेगा, इंडिया बनेगा या चाइना बनेगा। एक ही टाइम शुरू किया सफ़र।
अब मैं आपको एक बात बताऊं, ये मुझे चाइना तो खैर बहुत आगे उससे, इंडिया जहाँ तक मेरे नॉलेज में है दुनिया की पांचवी बड़ी माशियत है।
हाँ, फोर ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी।
तो तो देखें ना आप, वहाँ पे आप देखें लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड क्या है। उनको तो यार सोने के लिए रात को फुटपाथों पे सोते हैं मोस्टली लोग, और वो कहाँ चले गए यार।
आज सर उन्होंने अपने 20 से 25 परसेंट जो अवाम तो गुर्बत की लकीर से नीचे होता ऊपर उठा लिया उन्होंने।
सर मैं वही तो अर्ज कर रहा हूँ कि रोने को दिल करता है, अफसोस है।
इस मुल्क के हालात के ज़िम्मेदार कौन है और आने वाले कितने टाइम के अंदर हम चेंजिंग कर सकते हैं या चेंज हो ही नहीं सकते ये अवाम?
इस बात का जवाब मैं आपको नहीं दूंगा, बस बस अल्लाह हम पे रहम करे।
अच्छा,
पे
दुबई ने भी कश्मीर को इंडिया का पार्ट मान लिया है, क्या हो गया अभी आप?
वो मनवाया है ना मोदी ने, मोदी ने मनवाया है भाईजान।
हाँ जी, मोदी ने मन, वो पावरफुल है ना सर,
पावरफुल इसीलिए है ना कि पैसा है उनके पास।
पैसा उनके पास।
दूसरी बात है, हमारे हुक्मरानों को चाहिए, यही तो कह रहा हूँ, स्टैंड लेना इस्लाम पे।
सर हमारे कैसे बात करेंगे, कैसे स्टैंड लेंगे? जहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर जाते हैं कोई हाथ नहीं मिलाता कि पैसे ना मांग ले। दूसरी बात पे
हाँ तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इसीलिए इनको पहली बात तो ये है कि जाना नहीं चाहिए।
पहली बात तो ये है कि हमें इकोनॉमिकल तौर पर स्ट्रांग होना चाहिए, हमें पैसा बनाना चाहिए, पैसा बनाकर इंडिया के बराबर आना चाहिए।
बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल एक जी जी
उनके पास फोर ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी बन गई है। अभी मैं आपको बताता चलूँ, हमें मैं चीज़ें गिनवाता हूँ आपको।
जी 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 बिल्कुल
वो चांद पे चले गए हैं, उन्होंने अपना जी ट्वेंटी की मीटिंग अपने मुल्क में करवाई है, पूरी दुनिया अभी उनको सलाम ठोकती है इस वजह से कि भाई उनके पास उनकी उनकी फॉरेन खारजा पॉलिसी बहुत अच्छी है।
जी जी बिल्कुल जी जी
हमारे पास ना खारजा पॉलिसी है ना हमारे पास, आप देखेंगे हमारे रिजर्व इतने अच्छे हैं, फॉरेन रिजर्व के 600 बिलियन डॉलर्स उनके पास है, हमारे पास तो तीन बिलियन डॉलर है वो मांगे तांगे के।
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, यही बात है, पहले हमें अपने पाँव पे खड़ा होना पड़ेगा, नहीं तो इसी तरह हमारा हर जगह पे दुनिया के हर फार्म में जहाँ भी जाएंगे हम लोग खड़ा होंगे, हमारा यही हाल होगा, यही हाल होगा, हम नीचे नीचे ही रहेंगे। तो इसके लिए आप बिल्कुल, आपका कहना बिल्कुल ठीक है, हमें अपने पाँव पे खड़ा होना पड़ेगा। लेकिन ये सारा सारा जितना भी आप कह रहे हैं ना, टोटल सब हुक्मरानों का कसूर है।
दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने देखा कि किस प्रकार से पाकिस्तानी अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं और जहां मर्जी चल जाए वे अपनी हरकतों से अपने आप को पूरी दुनिया में फेमस कर ही देते हैं। और इस प्रकार से पाकिस्तान ने एक बार फिर से अपने आप को फेमस कर लिया है एक चोर के तौर पर। दोस्तों वहीं पर पाकिस्तान को ये लगता था कि ये उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा देश है और उनके साथ काफ़ी ज़्यादा मैत्रिक संबंध होंगे और भारत के साथ उनके जो है वो यानी कि यूएई के रिलेशन काफ़ी ख़राब होंगे। लेकिन दोस्तों वहीं पर जब फोटो सामने आया तो वहाँ पर सबसे आगे प्रधानमंत्री मोदी खड़े हुए थे और वहाँ पर पीछे एक छोटे से कोने में जो है पाकिस्तानी अधिकारी खड़े हुए थे। इससे पता चलता है कि पाकिस्तान की औकात क्या है, क्योंकि सभी को पता है कि पाकिस्तान के साथ खड़े होने का मतलब है कि पाकिस्तान आपसे भीख मांगना स्टार्ट कर देगा और ऐसा ही कुछ पाकिस्तान के लोग भी कह रहे हैं। और इसी के साथ दोस्तों आज की हमारी वीडियो कैसी लगी comment बॉक्स में जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक thank you and bye bye.